नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए मैं आज एक दो ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने जा रहा हूं जो कि दो Penny Stock हैं। अगर मैं उसकी बात करूं उन दोनों स्टॉक की, तो देखिए आपकी एक ज़िंदगी बदल देंगे और बहुत रिस्क भी है और ज़िंदगी भी बदल सकते हैं। देखिए दोनों स्टॉक में मैं आपको बताऊं कि ये जो दो स्टॉक हैं इनमें रिस्क भी उतना है जितना आपको प्रॉफिट ज़्यादा है। आप समझ रहे हैं, रिस्क भी ज़्यादा है और प्रॉफिट भी ज़्यादा है। तो इन दोनों स्टॉक को आप देखिए कैसे आपको इन्वेस्टमेंट करना है। देखिए पहला स्टॉक मैं आपके इधर बताने जा रहा हूँ। देखिए जो पहला स्टॉक है उसका नाम है Vikas Proppant and Granite. ये पहला स्टॉक है जो कि अपने बावन वीक, देखिए जो पहले नंबर पे स्टॉक है उसका नाम है Vikas Proppant and Granite. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक एग्रो प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी है और इस कंपनी में आप अगर देख सकते हैं तो बावन वीक जो लो है वो पैंसठ पैसे है और बावन वीक जो हाई है वो नब्बे पैसे है। अगर हम यहीं पे बीएसई की बात करें तो बीएसई पे सेम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, इस पे भी पैंसठ पैसे ही लो देखने को मिल रहा है, सेम सिचुएशन वही है। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये स्टॉक अपने बावन वीक अपने बावन वीक लो के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, आप समझ सकते हैं। और इस स्टॉक की एक ऐसी खासियत है कि ये जो जो अभी बावन वीक लो पे आया है, सेम सिचुएशन ये 2018 में आई थी। उसके बाद इस स्टॉक में इतना बाउंस बैंक हुआ कि देखते ही देखते ये कंपनी लगभग अट्ठारह रुपये से प्लस हो गई थी। देखते ही देखते मतलब कुछ ही महीनों में ये अट्ठारह रुपये से प्लस हो चुकी थी। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जुलाई 2018 का ये चार्ट है। फिर उसके बाद जब इस स्टॉक में तेज़ी बनी तो ये लगभग आपको देखने को मिल रहा है कि अट्ठारह रुपये बीस पैसे ये बना था 2019 में। और इतनी भारी तेज़ी इस स्टॉक में थी कि आप समझिए कि यहाँ से अगर इन्वेस्टमेंट अगर जो करता तो यहाँ से 20 से लगभग 23 परसेंट तक का इसमें तेईस गुना तक का इसमें रिटर्न देखने को आपको मिलता। आप समझ गए ना, सेम उसी लेवल के आसपास है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है कि आप यहाँ इन्वेस्टमेंट करके एक बहुत ही अच्छा पैसा बना सकते हैं, लेकिन रिस्क भी ज़्यादा है, ठीक है ना। क्योंकि Penny Stock में मैं गाइड नहीं करता हूँ। देखिए मैं खुद रिस्क लेने के लिए उतना हूँ तो इसलिए आ, मैं आपको बता रहा हूँ ये स्टॉक। देखिए ऐसा मत आप समझिए कि चंदन भाई ने इतना ख़रीदा है तो मैं भी रिस्क लूँ, ऐसा नहीं है। आप अपने हिसाब से ही रिस्क लीजिए, ठीक है ना। कोई कोई ऐसा नहीं है, मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि नहीं आप बाइंग ही करिए। मैं रिस्क ले रहा हूँ ठीक है ना। तो आप भी अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो आप इस स्टॉक में रिस्क ले सकते हैं। देखिए जो सेकंड स्टॉक है उसका नाम है फ्यूचर कंज्यूमर। फ्यूचर कंज्यूमर की अगर मैं बात करूं तो ये भी अपने बावन वीक लो के ही आसपास है। अगर इस स्टॉक की मैं बात करूं तो ये एफएमसीजी में काम करने वाली कंपनी है जो कि अभी बहुत ही कर्जे से दबी हुई है और इसमें तीन Investor आके खड़े हैं इसको खरीदने के लिए, लेकिन कुछ विवादों के कारण इस आ, मतलब ये फ्यूचर ग्रुप उनको जा नहीं रही है, क्योंकि कुछ लोग बोल रहे हैं, देखिए जो अमेजॉन है वो बोल रहा है कि मेरे को चाहिए, रिलायंस बोल रहा है मेरे को चाहिए। पहले इन दोनों का झगड़ा था, अभी बीच में आ चुका है अदानी, क्योंकि अदानी विलमार है तो वो बोलता है कि ये मेरे को भी चाहिए। तीन लोग अभी आके खड़े हैं, अगर तीनों में से ये मामला अगर सुलझ गया तो ये स्टॉक को रॉकेट बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी जो बावन वीक लो है एक रुपये तीस पैसे, लगभग अपने बावन वीक लो के ही आसपास ये ट्रेड कर रहा है। और अगर यहाँ पे मैं बावन वीक हाई की बात करूँ तो आठ रुपये बीस पैसे के आसपास अभी आपको बावन वीक हाई देखने को मिल रहा है। और अगर मैं इस स्टॉक का अगर चार्ट लगाऊं तो आपको देखने को मिलेगा कि हाई तो बहुत ही ज़्यादा है, लगभग लगभग अस्सी रुपये के आसपास ये आपको हाई देखने को मिलेगा, ठीक है ना। सेम सिचुएशन जैसे विलमार में, जैसे Vikas Proppant में हुई है, सेम सिचुएशन यहाँ पे भी आपको देखने को मिल रही है। देखिए इस स्टॉक में भी लो बना था लगभग 2015 में आसपास, 2014 में आसपास, वहाँ से इस स्टॉक में बहुत ही भारी तेज़ी थी, क्योंकि उस समय सिचुएशन कुछ अलग थी और अभी सिचुएशन कुछ अलग है। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि नहीं यहाँ से अस्सी रुपये फिर जाएगा। देखिए अगर कुछ न्यूज आई, आप ध्यान से सुनिए, अगर कुछ न्यूज आई या फेक न्यूज भी आती है तो ये स्टॉक में भारी तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। याद है आपको कुछ आ, साल पहले, कुछ साल पहले, कुछ दिन तो बता नहीं सकता, कुछ साल पहले जैसे यस बैंक में अफवाह फैल रही थी, वैसे यस बैंक आपको पता है पाँच रुपये तक आ गया था, वहाँ से फिर से बीस रुपये तक आया, मतलब चार पाँच गुना तो ऐसे ही कर दिया पैसा। तो सेम सिचुएशन इसमें भी बढ़ रही है कि अगर थोड़ी सी भी अफवाह अगर आई इस स्टॉक में, ठीक है ना, तो आपको फिर से एक फर्दर एक अच्छा लेवल देखने को मिलेगा। करीब करीब माना जाता है कि ये जो सात रुपये से आठ रुपये तक का जो लेवल है वो तो ईजिली टच कर देगा। देखिए ये कई लोगों का मानना है और मेरा भी मानना है कि इसी लेवल के आसपास ये कई बार सपोर्ट लिया है, तो यहाँ पर ही उसका सपोर्ट होना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन आपका क्या कहना है वो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you friend.